अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. चलिए तो शुरुआत करते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन का पोला, जो कि बड़ी ही सिंपल सी रेसिपी है, आसानी से बन जाती है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बनती है। आइए तो इसे बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की प्याज ले ली है। अब हम इस प्याज को इस तरह से पतला पतला काट लेंगे, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से डालें। अब हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी powder, one and half teaspoon ज़ीरा। अब हम डालेंगे टू टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, ये ज़्यादा तीखी नहीं होती है, इसलिए मैं टू टीस्पून डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसे अपने ज़रूरत के हिसाब से भी डाल सकते हैं। अब हम डाल रहे हैं हाफ़ टी स्पून नमक। नमक आप अपने ज़रूरत के हिसाब से डालें। अब हम इसे अपने हाथों की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमें इसे करीब दो से तीन मिनट तक मिक्स करना है। जब तक प्याज पानी नहीं छोड़ देता हमें तब तक मिक्स करना है। देखिए ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप बेसन यानी चने का आटा। बेसन डालने के बाद हम अपने हाथों से दोबारा से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करने के लिए थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, करीब दो से तीन टेबलस्पून जितना, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च इस तरह से बारीक काट कर। अगर आप तीखा खाना पसंद नहीं करते हो तो आप एक हरी मिर्च डालें। अब हम एक पैन गर्म होने रख देंगे और इसमें डालेंगे टू टेबलस्पून ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे हमारा रेडी किया हुआ पोले का बैटर। मिर्ची डालने के बाद मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया था। अब हम इस बैटर को पैन में डाल देंगे। देखिए इस तरह से। मैं यहाँ पर एक ही पोला बना रही हूँ। आप चाहे तो हाफ कप में दो पोले आराम से बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर एक ही बड़ा पोला बना रही हूँ। हमें इसे ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, पतला ही रखना है, नहीं तो अंदर से बेसन और प्याज कच्ची रह जाएंगी। तो इसीलिए मैं यहाँ पर इसे फैला रही हूँ ताकि ये अच्छी तरह से पतला हो जाए। और पतला पोला ही ज़्यादा क्रिस्पी लगता है, मोटा क्रिस्पी नहीं लगता है। इसी तरह से हमने सारा बैटर फैला लिया है। अब हम इसे पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर ही पकने देंगे। देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि ये ऊपर से सूखने लगा है। तो अब हम इसकी साइड चेंज कर लेते हैं।
साइड चेंज करने के बाद अब हम इसे दोबारा से चार से पाँच मिनट तक इसी तरह से पकने देंगे। देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसकी दोबारा से एक बार साइड चेंज कर लेंगे और इसे दो मिनट तक पकने देंगे और इसके बाद हम इसे डिश आउट कर लेंगे और हमारा जो पोला है वो रेडी है। देखिए तो पोला रेडी है। ये बहुत ही अच्छा और क्रिस्पी बनता है। आप इसे सुबह के नाश्ते में खाएं या शाम के स्नैक्स में। आप इसे किसी भी चीज़ से खा सकते हैं, रोटी से खा सकते हैं, पाव से खा सकते हैं या ब्रेड से खा सकते हैं। आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। इंशाल्लाह मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।